hello friends, तो इस वीडियो में हम अनबॉक्स करने वाले हैं micro receiver and transmitter. तो चलिए करते हैं इसे फटाफट अनबॉक्स। और यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा, इस रिसीवर और ट्रांसमीटर को डिज़ाइन किया है मिस्टर स्वप्निल निमलकर ने, और ये भी एक यूट्यूबर हैं। तो ये हमने कर लिया इस बॉक्स को अनबॉक्स। तो ये देख सकते हो, ये है इसका मेन ट्रांसमीटर और ये सिक्स चैनल ट्रांसमीटर है। तो इसकी जॉयस्टिक्स हम आगे लगाते हैं और इसी के साथ आपको मिलती है कंट्रोल स्टिक्स, इसे इस जॉयस्टिक्स पर लगानी है। तो ये भी मैं आगे बताता हूँ इसे कैसे लगाना है। और ये है इसका मेन रिसीवर, ये सिक्स चैनल रिसीवर है। इसमें आप बी एल डी सी और ब्रशलेस मोटर भी यूज़ कर सकते हो। देख सकते हो इसकी साइज़ बहुत ही छोटी है। और ये है ब्रश्ड ई एस सी, ये आपको अलग से परचेस करना होगा, यानी कि आपको इस रिसीवर ट्रांसमीटर के साथ ये नहीं दिया जाएगा। अगर आप इस रिसीवर ट्रांसमीटर को बाय करना चाहते हो तो इस नंबर पे आप व्हाट्सएप करके ऑर्डर कर सकते हो और डिटेल्स मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। तो सबसे पहले आपको इस थ्रोटल स्टिक को जॉयस्टिक के अंदर इंस्टॉल करना है। तो आप देख सकते हो कुछ आपको इस प्रकार इसे इंस्टॉल करना है और ये स्मूथली काम करेंगे इसमें। तो इसमें चैनल मिलते हैं आपको, यानी कि channel number one, channel two, throttle channel यानी channel three and channel four जो कि रडर के लिए चैनल है। और ये जो स्विच है ये ऑक्सिलरी स्विच है, इसमें आपका चैनल नंबर फाइव वर्क करेगा। और इस क्लिप को रिमूव करने पर आपको दिखेंगे ये तीन स्विचेस, जिसकी मदद से आप चैनल को रिवर्स कर सकते हो। ये आगे आपको मैं डिटेल में बताता हूँ। इस कंट्रोल स्टिक को आपको इस जॉयस्टिक पर लगाना है। उसके लिए आपको सिंपली जस्ट इस कंट्रोल स्टिक को रखना है और स्क्रू ड्राइवर की मदद से आपको इसके अंदर इसे टाइट करना है। टाइट होने के बाद ये कुछ इस प्रकार दिखेगा। इसे लगाने से आप बढ़िया तरीके से कंट्रोल कर पाओगे आपके आरसी प्लेन को, यानी कि आपके जो इनपुट्स रहेंगे वो काफ़ी प्रिसाइजली रहेंगे। ये है सिक्स चैनल रिसीवर और इसमें जो वाइट पिंस दिखाई दे रही हैं वो है सिग्नल पिंस और मिडल वाली पिंस जो है वो पॉजिटिव और लास्ट वाली पिंस है नेगेटिव। अब मैं आपको इसमें B L D C motor run करके दिखाता हूँ। उसके लिए आपको ट्रांसमीटर को ऑन करना है, थ्रोटल स्टिक को मैक्सिमम पोजीशन पे होल्ड करना है और ये जो ई एस सी की जो पिंस है वो सिग्नल पिंस आपको चैनल थ्री में कनेक्ट करनी है। उसके बाद आपको सिंपली जस्ट बैटरी को कनेक्ट करना है ई एस सी से। अब आपको जो बीप बीप की साउंड सुनाई दे रही है मोटर में से, जैसे ही वो रुक जाती है उसके बाद आपको जॉयस्टिक को डाउन करना है। फिर से आपको एक बार साउंड सुनाई देंगी और अब आप देख सकते हो मोटर वर्क कर रही है। इसी प्रोसेस को हम कहते हैं ई एस सी कैलिब्रेशन। तो ये सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है आरसी प्लेन में। अगर आप आरसी प्लेन बनाना चाहते हो इसी किट से तो आपको ई एस सी कैलिब्रेशन बहुत ज़रूरी है। अब मैंने इसमें दो सर्वो मोटर कनेक्ट की है, चैनल वन और चैनल टू में। आप रिसीवर में जब भी ई एस सी या सर्वो मोटर कनेक्ट करते हो तो आप पोलैरिटीज़ का ध्यान ज़रूर रखें। तो यहाँ पर देखो, मैं जैसे ही चैनल वन एंड टू को मूव करता हूँ यानी जॉयस्टिक को, तो यहाँ पर दोनों सर्वो वर्क कर रही हैं। तो अब मैं फोर एंड फाइव में भी सर्वो मोटर कनेक्ट कर देता हूँ।
यहाँ पर मैंने सभी मोटर्स अब कनेक्ट कर ली हैं, आप देख सकते हो। जो एक चैनल है वो बचा हुआ है, उसमें हम ब्रश्ड मोटर यूज़ करने वाले हैं, तो वो भी मैं आगे आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो अभी सर्वो मोटर काम कर रही हैं, सभी मोटर प्रॉपरली वर्क कर रही हैं। ये चैनल फोर जो कि रडर के लिए है, और ये जो स्विच है ये ऑक्सिलरी स्विच है जिसमें चैनल फाइव वर्क कर रहा है। इस क्लिप को रिमूव करने पर आपको तीन स्विचेस दिखाई देंगे। इन तीनों स्विचेस से आप channel one, channel two and channel four को रिवर्स कर सकते हो। सो यहाँ पर मैंने चैनल वन को रिवर्स किया है, आप देख सकते हो अभी। सिमिलर वे आप चैनल टू और चैनल फोर को भी रिवर्स कर सकते हो। इस ट्रांसमीटर के अंदर इनबिल्ट बैटरी दी गई है, उसे चार्ज करने के लिए सिंपली आपको micro U S B type charger से चार्ज करना है। अब मैं आपको इसमें brushed E S C use करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर मैंने कोरलेस मोटर ब्रश्ड ई एस सी में सोल्डर कर ली है और ब्रश्ड ई एस सी में से जो थ्री पिन्स आ रही हैं वो मैंने चैनल नंबर सिक्स रिसीवर में यानी कि चैनल नंबर सिक्स में मैंने कनेक्ट की है, आप देख सकते हो। और इस ई एस सी में आप वन एस बैटरी ही यूज़ कर सकते हो, यानी कि आप थ्री पॉइंट सेवन वोल्ट ही सप्लाई दे सकते हो। उससे ज़्यादा दोगे तो ये रिसीवर या जो ब्रश्ड ई एस सी है वो डैमेज हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने ट्रांसमीटर ऑन कर लिया है और जैसे ही आप थ्रोटल देते हो तो मोटर काम कर रही है, आप देख सकते हो। और रिस्पॉन्स काफ़ी बढ़िया है, एकदम स्मूथ ऑपरेशन हो रहा है एज़ पर थ्रोटल मूवमेंट, आप देख सकते हो। आपको इस बात का ज़रूर ध्यान रखना है कि आप इसमें वन एस बैटरी ही यूज़ कर सकते हो इस ब्रश्ड ई एस सी में, और ये ब्रश्ड ई एस सी आपको सेपरेटली लेना होगा। और जो रेंज है इस ट्रांसमीटर की वो नियरली थ्री फिफ्टी मीटर्स है, तो इतनी रेंज काफ़ी होती है एक आरसी प्लेन फ्लाई करने के लिए। इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। ये ट्रांसमीटर रिसीवर आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएगा। मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए बने रहिए चैनल के साथ। Keep supporting three J wings.